हेलो दूस्तो नमेशकार मिस मत करना रिमाइंडर सेट करके रख लेना और आज के दिन के जितने भी इंपोर्टेंट वीडियो से सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिये अगर आप चाओ तो उनको भी कबर कर सकते हो तो चले दोस्तो फिलाल इस वडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सवरोसे अब हम लग आचुके बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर और दोस्तो इस वडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यस दोसो पॉजिटिव न्यूस के बारे में बहुती शांदार और दमदार खबर देखने को यहापे मिल रही है unfortunately यह जो खबर है हम लोगों को during the market देखने को यहापे नहीं मिली अगर यह खबर हम लोगों को during the market देखने को मिल सकती थी तो शायद से यहापे बहुती बड़ा impact भी हम लोगो देखने को यहापे मिल सकता था बट कोई बात नहीं हम लोग यहापे कह सकते हैं आने वाला है जो समये मतलब सुमवार के दिन तो बाजार close है मंगलवार के दिन शायद से बाजार इस news के चलते definitely यहापे positive reaction यहापे दे सकता है and जैसे मैंने आप लोग को का कि यह जो खबर है यह long term के लिए बहुती बहुती सुन्दर खबर है and investor के लिए तो और भी सुन्दर खबर है तो ऐसा हुआ क्या है तो चले उसी चीज़ को अभी हम लोग यहापे समझ लेते है सबसे पहले important चीज़ आप सभी लोग को पता है American Bazar ठीक है अभी चल रहा है कितना 138 पॉइंट की तेज़ी है fine 5 दिन का American Bazar देखोगी तो आप लोगों ने देखा होगा American Bazar में हमें 500 प्लस पॉइंट की तेज़ी देखने को मिली थी right बिलकुल सही गेस किया बहुत सार लोगों ने कि American Bazar में American Bazar का future में जबरदस रहली आई थी कि inflation का data और उसी के साथ साथ jobs से related जो data है वो हम लोगों को release होते वे देखने को मिला था खास करके inflation का data और आप सभी लोगों को पता है American Bazar में जो inflation है वो 9.1% पहले हुआ करता था और बाद में expect किया गया 8.7% तक आएगा बट हकिकत में 8.7 भी नहीं आया कितना आया 8.5% जो कि हम कह सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया बात है और सिर्फ हमारे बोलने से नहीं होता है खुद American Bazar का future और अमेरिकन Bazar ने जबरदस तेजी यहापे दिखा दीती इस news को यहापे welcome भी किया गया था तो दोस्तो यह तो बात हो गई American Bazar की American Bazar का inflation 9.1 से 8.5% तक यहापे आ गया तो दोस्तो आज की दिन की बात करे तो आज का दिन सबसे important इसले था क्योंकि भारत देश की बात करे तो इंडिया की बात करे दोस्तो तो हमारा देश से related जो CPI inflation का data है वो हम लोगों को आज यहापे देखने का आपे मिलने वाला था और आप सभी लोगों को पता है inflation अभी पूरे दुनिया बर के लिए सबसे main मुद्धा हम लोगो देखने को मिल रहा है क्योंकि inflation को पहले control करो बाद में सारी चीज़े हम लोग उससे निबट सकते है so definitely inflation इतना बेकाबू होता नहीं ऐसा क्यों हुआ yes दो uncertain event back to back हो गए पहले तो COVID and COVID से हम लोग यहापे relax हो ही रहे थे Russia Ukraine war हो गया crude oil के दाम हम लोगों ने देख ले uncertainty क्या बढ़ गई and उसके बाद सारी चीज़े control करते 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 आज भी मेंगाई कितनी ज़ादा है आप सबी लोगों को पता है so आप सबी लोगों को पता है हर कोई country आपे इसके चलते परेशान है पर definitely हम लोग आपे कह सकते है इंडिया की जो position है as compared to the other countries बहुत हद तक हम लोगों को अच्छी देखने को आपे मिल जाती है and सबसे main बात दोस्तो जो दो आई का difference है दोस्तो इस data के बाद इस news के बाद वो gap और भी कम होते वे देखने को आपे मिल चुका है अब यह आप बोलोगे यह दो आई की बात क्या है जो लोग बिलकुल नए है उनको कुछ समझ में नहीं आएगा तो जरू आगे वीडियो को देख लेना आप सारी चीज़े समझ जाओगे पहले हम लोग आ जाते है फॉर्मेलिटी इसको complete कर लेते है इंडिया का CPI inflation rate जूलाय का डेटा सामने आ चुका है और IIP growth rate जून का डेटा यह भी सामने आप आ चुका है इंफलेशन का जूलाय का डेटा है IIP का डेटा जून का है यह आपको पता होना चाहिए सबसे में चीज इंडिया's retail inflation which is measured by the consumer price index जिसको हम लोग प्यार से CPI inflation का डेटा से भी जानते है वो दोस्तो आप देख सकते हो पाँच मैने के मिचले स्तर पे आ चुका है और वो आ चुका है 6.71% के करीब तो बहुत ही दमदार news देखने को मिल रहे है इसके पहले कि अगर हम लोग बात करें तो जून में कितना था महेंगाई 7.1 7.01 और अभी कितना है 6.71 तो हम लोग कह सकते दोस्तों जबरदस्त इंडिया में हम लोग यहां पर कह सकते है जो महेंगाई है वो हम लोग को काबू में आते वे देखने को मिल रहे है as per the data और यह बहुत ही important data यहाँ पर रहता है तो बहुत ही शांदार और अच्छा performance हम लोग को देखने को मिल रहे है भेंगाई की उपर यह data की उपर हम लोग वापस आएंगे पर उसके पहले एक और formality कर लेते हैं कौन सा वाला इंडिया का जो factory output जो रहता है इंडेक्स आफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन यह जितना बड़े का अच्छी बात रहे थी वहाँ पर हम लोग को growth देखने को मिली है 12.3% जून का data है जो की बहुत ही अच्छा कासा performance यहाँ पर है यह सारा data आज ही की दिन आप देख सकते Friday की दिन यहाँ पर ministry के और से हमनों को यहाँ पर release होते वे देखने को मिला यह कोई report के जरीए sources के जरीए वाला data यहाँ पर नहीं है सो बहुत ही तगड़ा data देखने को आपर मिल चुका है यह जो growth का data है यह तो अच्छा है बट इसको हम लोग जादा यहाँ पर बातचीत नहीं करेंगे हम बातचीत करेंगे पूरे वीडियो में यहाँ पर जो inflation है वो अभी 6.71 तक हम लोग को आते वे देखने को मिल रहा है and don't forget कौनसी चीज़ yes RBI की अगर हम लोग यहाँ पर बात करें दोस्तो and इससे related अगर हम लोग आपे बात करें तो यह जो 6% का दाइरा है यह 7th के इधर चल रहा था अभी उसके बहुत ही close आ चुका है so definitely 6.71 अगर हम लोग आपे बात करें आप देख सकते 6 के करीब देखने को मिल रहा है and इसमें बढ़िया बात कौनसी है वो अभी मैं आप लोग को आपे बताने वाला हूँ so दोस्तो अभी आप लोग देख सकते हैं आपे सबसे अच्छी बात कौनसी है MPC के अभी अभी बैठा कुई थी and rate hike भी कितना होता 50 basis point से report rate कितना चला गया 5.40 so दोस्तो point to be noted कि earlier जो मैं आपे बोलता था वो यहापे हम लोग को कम देखने को मिलना चाहिए gap मतलब क्या अगर हम लोग यहापे बात करें interest अभी interest कितना है 5.40 report rate की अगर हम लोग बात करें and inflation कितना था अभी 7.01 था right तो यह gap अगर आप लोग चेक करोगे 1.31 दोस्तो इतना जबरदस drastically हम लोगों को यह कम होते वे देखने को मिलना है एक बार चेक कर ले न 1.31 एक है exactly but इतना तो है कि देड से हम लोगों को देड पसेंट से यह gap अभी मतलब हम लोगों को और भी कम होते वे देखने को मिलना है जैसे मैं हमेशा कहता हूँ दोस्तो uncertainty हमेशा यह खेल बिगाड सकती है कोई किदर war extremely बढ़ गया या फिर चाइना ताइवान की news अगर आगई तो uncertainty के चलते हैं यह सारा खेल बिगाड सकता है तो हम लोग प्रे करना चाहिए कि situation अगर ऐसी ही बनी रहे तो definitely Indian market यह दुनिया का पहला market होगा जिसने inflation को यहापे काबू किया होगा जो की बे काबू होने के बाद कि मैं बात यहापे कर रहा हूँ तो definitely यह बहुत ही कमाल की बात देखने को मिल रहे and don't forget और एक important point कौनसा वाला कि खुद RBI की अगर हम लोग बात करे quarter two में inflation उन्होंने predict किया था 7.1 अभी quarter two की अगर हम लोग बात करे quarter two में क्या आ जाता है अभी April में June हो गया July आ जाता है August आ जाता है September आ जाता है right so अगर हम लोग जुले की अगर हम लोग आपे बात करें तो यहाँ पे तो हम लोगों को 6.7 देखने को मिला है so August and September में भी अगर हम लोग आपे बात करें तो definitely हम लोग आपे कह सकते कि अगर यह 7th के नीचे भी रहता है तो average definitely यह 7.1 तो होई नहीं सकता उससे कम होगा जो कि हम लोग कह सकते बहुत ही अच्छी बात है so यह सारी चीज़े if but वाली है कि आगे भविशा में होता क्या है करके क्योंकि जैसे मैंने कहा कि geopolitically बहुत सारी चीज़े यहाँ पर चलती रहते है plus minus चीज़े चलती रहते है उसके हिसाब से हम लोग को चलना पड़ता है so थोड़ा सा वो जादा ही यहाँ पर क्या कर लेते है margins को add करके ही चल लेते है but फिलाल की अगर हम लोग बात करें 6.7 हम लोग को यहाँ पर बहुत ही तगड़ा performance यहाँ देखने को यहाँ पर मिल चुका है and अगर inflation ऐसा ही continue रहा तो RBI ने जो बोला था कि 6% के अंदर-अंदर हम लोगों को inflation लाना होता है तो इसको बहुत ही अच्छी तरीके से welcome किया जाएगा उसके लिए तो हम लोगों को quarter 4 का इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि quarter 4 की बात करें तो 5.8% RBI ने prediction किया था कि inflation आ सकते है quarter 4 मतलब कब जब new year खतम हो जाएगा मतलब यहाँ पर जो new year start होता है खतम नहीं यह वाला साल खतम हो जाएगा new year start हो जाएगा उसके बाद jan, feb, march वहाँ तक हम लोगों को रुखना पड़ेगा तब जाके 5.8 डिखेगा पर अगर इस तरीके का data हम लोगो देखने को अगे तो और भी बड़ा धमाका हम लोगों को यह आपे देखने को आपे मिल सकता है so definitely Indian बाजार के लिए अगर हमें बात करो दोस्तो तो यह बहुत ही कमाल की news यह आपे देखने को मिली है and long term investment के इसाब से अगर मैं बात करू तो यह तो और भी शांदार performance देखने को आपे मिल रहा है हाला कि data देखे आप लोगोंने invest करना नहीं होता है जैसे मैंने आपको बता है कि company का business माइने रखता है आप अलग-अलग index देखते रहो जाओगे data देखते रहो जाओगे indicators देखते रहोगे और जाके invest करोगे किसी खराब stock में तो आपका पैसा कईसे ग्रो होने वाला नहीं चाहिए फोर वो nifty पचास हजार क्यों न हो तो इसलिए company अच्छा selection करना यहाँ पे आना चाहिए बट ऐसा data हमें यह बताता है कि market अच्छा कासा हम लोगो smoothly और आगे बढ़ते वे देखने को मलेगा जो यह momentum है वो ज़रू हम लोगो continue रहते वे भी देखने को आपे मिल सकता है और आज ही की दिन की बात करें तो आप देख सकते है foreign investor ने 3000 करोड से जादा की net buying की है तो यह क्यों buying कर रहे क्योंकि उनको अंदाजा आ चुका है कि inflation के मामले में अभी इंडिया का जो gap है 2i का वो बहुत ही अच्छी तरीकी से कम यहापे हो चुका है और आने वाले समय में और भी यह gap हम लोगों को कम होते वे देखने को आपे मिल जाएगा तो बहुत ही धमाकेदार यह खबर हम लोगों को देखने का आपे मिल रही है तो आशा करता हूँ यह सारी बाते आप लोगों को पसंद आए होगी तो अगर आप चाहो तो इस वीडियो को like and share कर सकते हो and demand account अभी तक open नहीं किया तो link नीचे description box में 25 वीडियो के list आपको बिलकुल free of cost मिल जाएगी आपका नाम कौन सा account आपने link के through open के comment section में properly बता देना तो हफते बर के अंदर-अंदर यह सारी वीडियोज आप लोगो free of cost प्रोवाइड कर दिये जाएगे so that's it thank you very much so we will be meeting our next studio तब तक के लिए bye bye